नमस्कार मैं हूँ मनोज मुंतशर पिछले दिनों मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर हल्दी घाटी का पाठ किया तो आप मैंसे कई लोगों ने मेरी पीट थप थपाई मुझे शाबाशी दी लेकिन कुछ ऐसे भी साथी थे जो मेरी इस पहल से नाराज हो गए एक सवाल कई बार उठाया गया कि इतिहास जानना क्यूं जरूरी है जो हो गया वो हो गया अब गड़े मुर्दे क्यूं उखाड़ना दोस्तों इतिहास जानना गड़े हुए मुर्दे उखाड़ना नहीं दबे हुए खजाने खोदना है क्यों जरूरी है इतिहास जानना ताकि इतिहास में जो गल्तियां हुई है हम उन्हें दोराएं नहीं और जो कुछ अच्छा हुआ है सही हुआ है हम उससे कुछ सीख के पूरी मनवता को फाइदा पहुचाएं इस दुनिया को और बेहतर बनाई हमें कई बार लगता है कि बात बहुत पुरानी हो गई अब प्रासंगिक नहीं है रिलेवेंट नहीं है लेकिन यही हमारी भूल है जो चुनौतियां तब थी वही आज भी है बस थोड़ा सा रंग रूप बदल गया है मैं शास्त्रों का ग्याता नहीं हूँ पंडित नहीं हूँ लेकिन प्रेमी जरूर हूँ मुझे एतिहास पढ़ना और उसे सबख लेना अच्छा लगता है और मैं हर वो चीज आप के साथ बाटना चाहता हूँ जिससे मुझे फाइदा हुआ है 1988 में मेरी उम्र तकरीबन 12 साल थी यही वो साल था जब मैंने टेलेविजन पर पहली बार महा भारत देखी टीवी पर तो खेर सीरीज खत्म हो गई लेकिन मेरे मन में महा भारत का एक एक पन्ना रोज खुलता रहा मैं हैरान रह जाता यह सोश कर कि 5000 साल पहले जो हुआ उससे आज कितना कुछ सीखा जा सकता है समझा जा सकता है और practically अपनी सफलता के लिए अपलाई किया जा सकता है आज मैं आपको बताऊंगा सफलता के वो पाँच सूत्र जो हम सब को महा भारत से सीखने चाहिए ये दुविधा आपके सामने किसी न किसी रूप में हर दिन आती होगी मेरे सामने तो आती है बहुत सारी फिल्मों के ओफर्स होते हैं जादा काम करने का मतलब है जादा पैसे, जादा फिरेंशिल स्टेबिलिटी, जादा बड़ा घर, जादा बड़ी गाडिया लेकिन कहीं ऐसा तो नहीं कि जादा की दौड में हम कम और बहुत कम की तरफ बढ़ते जा रहे हैं कृष्ण का संबंध कौरों और पांडवों दोनों से था वो दोनों में किसी का भी विनाश नहीं चाहते थे आखर तक वो युद्ध को टालने का प्रयास करते रहे पांडवों का संधि प्रस्ताव लेकर हस्तेना पुर भी गए मैत्री की राह बताने को सबको सुमार्ग पर लाने को दुरियोधन को समझाने को भीषण विध्वन्स बचाने को भगवान हस्तिना पुर आए पांडव का संधेशा लाए दो न्याय अगर तो आधा दो पर इसमें भी यदि बाधा हो तो देदो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धरती तमाम हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर असिना उठाएंगे दुरियोधन वह भी देन सका आशिस समाज की लेन सका अब तो युद अवश्यम भावी था होना ही था क्रिश्ण ने निश्पक्ष रहते हुए दुरियोधन और अर्जुन दोनों को एक विकल्प दिया एक तरफ मेरी एक अक्षोणी नारयानी सेना है दूसरी तरफ मैं अकेला जिसको जो चाहिए लेलो चुनाओ तुम्हारा है एक अक्षोणी सेना में क्या-क्या होता है मैं बताता हूँ 21,870 रत 21,870 हाथी 65,610 घोडे 1,9,350 पैदल सैनिक कुल मिलाकर 2,18,700 योध्धा जिनमें सार्थी शामिल नहीं है क्योंकि वो हत्यार नहीं उठाते तो एक तरफ ये कौँटिती थी और दूसरी तरफ अकेले क्रश्ण वो भी नहत्थे पर क्वालिटी से भरपूर दुरियोधन ने कौँटिती चुबी नाराणी सेना, अरजुन ने क्वालिटी अकेले क्रश्ण युद्ध का पनिनाम क्या हुआ? आप सब जानते हैं गिंतियों की दौड में ना पड़े गुणवत्ता के खोश करें विजय निश्चत है शकुनी के फेके हुए पासों ने पांडवों को द्यूत क्रिडा यानि जुए में हरा दिया और उन्हें 12 साल का वनवास और एक साल का अज्यातवास लेना पड़ा शर्त ये थी कि अगर अज्यातवास के एक साल में पांडवों में से कोई भी पहचान लिया गया तो 12 साल का एक और वनवास फिर से शुरू हो जाएगा अज्यातवास की परिस्थिती कितनी कठिन थी आप अंदाजा लगा सकते हैं हर हाल में छुपना ही था और छुपने वाले भी कौन जो हजारों लाखों करोडों में पहचान लिये जाएं पांड उपुत्र हस्तिनापुर के राशकुमार एक दुनिया का सबसे बड़ा धनुरधर दूसरा इतना बलवान कि परबत को भी बगल में दबा ले तो वो कड़कड़ा के चटन जाए धर्मराज युधिस्टर जिन्होंने सत्य का व्रतले रखा था यानि पकड़े गए तो जूट नहीं बोलेंगे मान लेंगे कि वही युधिस्टर है नकुल और सहदेव जिनके बारे में कहा जाता है कि उनसे सुन्दर युवक संसार में दूसरा कोई था ही नहीं और पांचाली द्रौपदी ब्रम्हांड की सबसे दिव्यस्तरी इनका छुपना अज्यात रहना एक असंभव चुनौती थी लेकिन इस चुनौती से घबरा कर इस पर आशू बहाने की जगे पांडवों ने तै किया कि समय बदला है तो हम भी बदल जाएंगे वो राजा विराट के यहां जा पहुँचे छुपने के लिए अरजुन जैसा वीर बुरुष गांडी वधारी एक नपुनसक व्रहनला का रूप धरके राजा की बेटी उत्तरा को निर्ति सिखाने लगा युधिश्टिर जो खुद दुरियोधन से जुए में हार गए थे वो राजा विराट को दियूत क्रीडा यानि जुवा सिखाने लगे और इसी बहाने उनको महल में रहने की अनुमती मिल गई भीम, महावली भीम जिनका भोजन सैकणों रसोईये मिलके बनाते थे वो खुद रसोईया बन गए और द्रौपदी जिनके आगे पीछे दासियों की सेना चलती थी वो सोयम दासी बनकर रानी सुदेशना की सेवा करने लगी जब समय की आंधी उल्टी चल रही हो तो उसकी तरफ पीट कर लेने में ही भलाई है जब आंधी गुजर जाएगी फिर अपना जोहर दिखाएंगे फिर गांडियों उठाएंगे वक्त अच्छा है तो मखमल पे कदम रखते हैं वरना अंगारों पे चलने का भी दम रखते हैं काम्याबी के लिए निट वर्किंग ज़रूरी है आप कितने भी सक्षम हूँ आपको दूसरों की जरूरत पढ़ने ही वाली है इसलिए अच्छा होगा कि संबंध जोडते चलें बिना ये सोचें कि इस रिष्टे का आज आपको कोई फाइदा होगा या नहीं कल पर नजर रखें दूर दृष्टी कौरों से लड़ने के लिए पांड़ों के पास कुछ नहीं था ना सेना, ना हथियार, ना राज लेकिन संबंध थे जो उन्होंने अलग-अलग समय पर जोड रखे थे द्रौपदी से ब्याह किया तो उनके पिता पांचाल नरेश संबंधी बन गए अर्जुन ने कृष्ण की बहन सुफद्रा से विवाह किया तो कृष्ण की राजधानी द्वारिका भी कूटनीतिक रूप से पांडवों के सहयोग में उतर आई अर्जुन ने अपने बेटे अभिमन्यू का विवाह उत्तरा से किया जो मत से राज्य की राजकुमारी हुआ करती थी कुरुक्षेत्र में मत से सेनाए पांडवों की ओर से लड़ी पांडवों ने तमाम बाधाओं के बावजूद अगर कुरुक्षेत्र का रण जीता तो इनी संबंधों के बलबर सीखने वाली बात ये है कि जितने जादा आपके दोस्त होंगे सफलता की संभावनाए उतनी ही जादा बढ़ जाएंगी अभिमन्यू अरजुन का पुत्र महा पराक्रमी जन्म जात योध्धा अरजुन ने तो फिर भी रण कौशल गुरुवों से सीखा था अभिमन्यू तो जन्म से ही रण विद्या में दक्ष था कहते हैं उसने मा के पेट में ही चक्रवीहु तोड़ने की विद्या सीख ली थी लेकिन घल्ती क्या हुई? उसने अपनी विद्या को कभी अपडेट नहीं किया जितना सीखा था उसी पे रुख गया शिक्षा कभी पूरी नहीं की परिणाम पुशत्र का चक्रवीहु तोड़ कर उसमें प्रवेश तो कर गया लेकिन जीवित वापस नहीं लोट पाया क्यूंकि वापस लोटने का बाठ कभी बढ़ा ही नहीं अर्जुन कुमार की कथा किन्तु अब तक भी हिरदय हिलाती है सभ्यता नाम लेकर उसका अभी रोती पश्ताती है संभावनाओं से भरा हुआ एक तेजस्वी युवक जिसका भविश्य नक्षत्रों की तरह उजवल था वो अकाल मृत्यू के अंधकार में खो गया सिर्फ इसलिए कि उसकी जानकारी अधूरी रह गई थी अभिमन्यू की तरह रण भूमी में प्रवेश भी करना है और अर्जुन की तरह विजई होकर वापस भी लोटना है तो अपने आपको हमेशा अपडेटेड रखें ये महत्व कांग्षा है लेकिन ये सब अगर आप किसी का अधिकार छीन के किसी का हक मार के करना चाहते हैं तो वो लालच है महत्व कांग्षा जितनी अच्छी चीज है लालच उतनी पुरी दुरियोधन चक्रवर्ती समराट बनना चाहता था उसकी महत्वक आंग्शा थी कि सिर्फ हस्तिनापूर ही नहीं दसों दिशाओं में उसका राज हो लेकिन उसे लालश का अभिशाब डस गया उसने अपने ही भाईयों का हक मारना चाहा पांडवों को पांच गाउं देने से इनकार कर दिया दुरियोधन ने कर्म का संतुलन बिगाड़ दिया और फिर क्या हुआ हस्तिनापूर का वो राजा जो जमीन पर पाउं नहीं रखता था कुरुक्षेत्र के धूल में लोटते हुए मर गया अपनी ambitions को कभी greed में ना बदलने दे ध्यान रखें कि आपकी महत्वा कांग्षा कभी कभी लालश ना बनने पाए ये थे वो lessons वो part वो सबक जो मैंने महाभारत से सीखे और अपनी जिंदगी में अपलाई किये अगर आपको लगता है कि ये insights आपके काम आई तो comment section में लिखें मैं आगे भी ऐसे videos बनाता रहूँगा एक और बात Facebook पर हमारा परिवार एक मिलियन के गिंती और Insta पर पांच लाग के गिंती पार कर चुका है आपने मुझ में जो विश्वास दिखाया है उसके लिए thank you, शुक्रिया, आभार जैसे शब्द बहुत छोटे हैं मैं इन में से कोई भी शब्द प्रियोग नहीं करूँगा बस एक चुप चाप सा वादा करूँगा कि मैं आपके जिन्दगी में जितना value addition कर पाऊं अपनी बातों से, कविताओं से, गीतों से, फिल्मों से, YouTube और सोशल मीडिया से मैं करता रहूँगा Thank you for your time